बीजेपी में शामिल होने का जो इशारा है वो लगभग, फाइनल है, लगभग तै है कि किसी भी वक्त कमनात दिल्ली में बीजेपी जॉईन कर सकते हैं। चुकि दिल्ली बीजेपी अभी अधिवेशन में व्यस्य है, भारत मंडपप में भारते जनता पार्टी का अधिवेशन चल रहा है, तो वहीं कमलात के घर पर जैश्री राम का जंडा लग चुका है, उनके समर्थक हैं या उनके सायोगी कहें, सर्जन भर्मा ने अपने माइ श्री राम का नारा है, भगवान श्री राम के नाम के सहारे, ये राजनितिक वैतरनी पार करने का जो प्रयास है, यहां क्या कमल के साथ कमलनात होंगे, ये भी सवाल है और इस सवाल का जवाब बहुत जल्द मिलेगा, खुद इसका जवाब कमलनात ने दिया, उनका कहना है कि अभी बात हुई नहीं है लेकिन बात आगे होगी बाचीत का सलसला भी हम अपने सयोगियों से जारे रखेंगे जिसमें हमारे साथ अभी अर्शफ काजमी दिली से मौझूद है हनूप हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे बात हो रही थी चिंदबाडा भी चलेंगे और ये देखें ये उनके आवास पर लगा हुआ श्री राम के नाम का जंडा है और शैलेंदर चोहान भुपाल से हमारे सयोगी इंदौर से मिथिलेश भी हमारे साथ जुड़ गए हैं भुपाल में क्या मौमेंट है चिंदबाडा में चलें उससे पहले भुपाल का मौमेंट देख लेते हैं शैलेंदर क्या स्थिती है भुपाल में चुकि बहुत सारी कोशिशें कॉंग्रेस कर चुकी है उपर से जो आवरन है वो ये है कि कुछ नहीं हो रहा है सब ठीक है लगता है शैलेंदर तक आवाज पहुँच नहीं पा रही है एक बार फिर से प्रयास करेंगे शैलेंदर उससे बात करने का शैलेंदर अगर आपको आवाज मिल पा रही है बताईएगा क्या मौमेंट इसमक्ट भुपाल में है लगता है संपर कभी हो नहीं पाया है और चिंदवाड़ा में राजश हमारे सेयोगी लगातार मौझद है राजश चिंदवाड़ा वो गड़ है जिसे बीजेपी किसी भी हालत में जीतना ही चाहती है तो अगर फिल्म का डायलोग मुझे याद आया कि हम आँखों से काजल नहीं आँखे ही चुरा लिया करते हैं अगर कमलनात को हरा पाते या या ये सीट जीत पाते इस रणनीती को थोड़ा बदल कर क्यों न देखा जाए बीजेपी अलग नजरिये से हमेशा सोचती है तो कमलनात कोई साथ मिला लिया जाए सीट अपने आप ये अपने हाथ में आजाएगी कि कही न कहीं सीट को हासिल की कर लिया जाए चुकि 28 सीटे जो लोकसभा की आ है मद्परदेश में वो बीजेपी के हाथ में थी एक मातर सीट थी जो सानसा नकॉलाट जो है मद्परदेश के चिंदवाला से जीते थी बीजेपी का ये हमेशा से प्रयास रहा है कि चाए विदान सबा हो चाहे लोकसबा हो चाहे छोटे चुना हूँ यहाँ पर पर्चम लहराया जाए लेकिन हमेशा से परिशानियों का सामना करना पड़ा है और कमलात को हराना उनके लिए बहुत मुश्किल साबित होता रहा है अभी भी कमोबेश यही हालात है